उत्तर संरचनावाद, इसे अंग्रेजी में पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म कहा जाता है। संरचनावाद में भाषा को एक मॉडल के रूप में प्रस्तुत करने पर बल था, किंतु उत्तर संरचनावाद में इस पर और अधिक जोर दिया गया। लेखक के विकेंद्रित होते ही पाठ का एकमात्र व्याख्याकार पाठक हो जाता है, ऐसा माना गया। अर्थात लेखक की जगह पाठक जो है वो महत्वपूर्ण हो जाता है और वही लेखक का सारा व्यवहार करने लगता है। संरचनावाद की अप्रासंगिकता के कारण उत्तर संरचनावाद सामने आया। 1970 के दशक में 1970 के दशक में ही ऐसी अनेक आलोचनात्मक प्रवृत्तियाँ उभरी जिन्होंने संरचनावाद की भाषा और लक्षण विज्ञान पर दो दशकों से चले आ रहे वर्चस्व को समाप्त कर दिया। कुछ विद्वानों का मानना है कि नव संरचनावाद अर्थात उत्तर संरचनावाद के आगमन की औपचारिक घोषणा 1966 1966 में ही हो गई, जब जॉन हॉपकिंस विश्वविद्यालय ने फ्रांसीसी दार्शनिक जॉक्स देरिदा को एक संगोष्ठी में आमंत्रित किया। देरिदा के चिंतन पर, परक लेखन राइटिंग एंड डिफरेंस डिफरेंस 1978 पुस्तक में संरचनावाद के वर्चस्व को कम हुआ बताया गया और उत्तर संरचनावाद की स्थापना पर बल दिया गया। पॉल डी मान ने देरिदा के उत्तर संरचनावाद संबंधी विचारों को आगे बढ़ाया। देरिदा का मानना है कि भाषा अर्थ की सृष्टि करती है, भाषा के बाहर कुछ भी नहीं है। उत्तर संरचनावाद में सारा बल पाठ पर ही दिया जाता है, समीक्षा पाठ पर ही केंद्रित होती है। लेखक नहीं, पाठ महत्वपूर्ण है, शब्द में ही अर्थ रहता है, काव्य पाठ में ही आलोचना निहित रहती है। पाठ की गहन संरचना में निहित संवेदना, अर्थ आदि की खोज विखंडन के द्वारा ही संभव है। अर्थात टुकड़े टुकड़े करके सारी कविता को या सारे मैटर को पढ़ा जाए तो जो है विशेष अर्थ, उसका सही अर्थ निकालना संभव होता है। उत्तर संरचनावाद में स्त्री पाठ पर भी बल दिया गया है। साहित्यिक पाठ को अब तक पुरुषवादी मनोवृत्ति से ही पढ़ा जाता रहा है, अब स्त्रीवादी दृष्टि से पढ़ने पर बल दिया गया, यानी नवीनता दिखाई देती है उत्तर संरचनावाद में। कुछ खास पैराग्राफ पढ़ने पर हर बार नया अर्थ निकलता है, ये भी इंपॉर्टेंट बात है उत्तर संरचनावाद की। डॉक्टर अमरनाथ, जिन्होंने हिंदी आलोचना की पारिभाषिक शब्दावली किताब लिखी है, वे कहते हैं उत्तर संरचनावाद के आलोचकों का कहना है कि व्याख्या पर वर्चस्व स्थापित करने का यह नया तरीका है, यानी व्याख्या को अपने ढंग से आप आलोचना उसकी प्रस्तुत करते हो, ये एक तरह का नया तरीका है। यानी उत्तर संरचनावाद किसी कृति की नए तरीके की व्याख्या करने का तौर तरीका है। हिंदी में नई समीक्षा पर उत्तर संरचनावाद का प्रभाव रहा है। अब आइए देखते हैं उत्तर संरचनावाद की विशेषताएं। संपूर्ण ध्यान पाठ पर रहता है, शब्द में ही अर्थ को निहित माना जाता है, स्त्रीवादी दृष्टि से पाठ पर विचार का भाव रहता है, विखंडन की प्रधानता रहती है, देरिदा का व्यापक प्रभाव रहा है इस पर, संरचनावाद की प्रतिक्रिया के स्वरूप सामने आया है। उत्तर औद्योगिक युग की उपज है और नई समीक्षा का इस पर सीधा सीधा प्रभाव है। धन्यवाद।